नमस्कार बहुत स्वागत है आपका पर्थम पूजनिय भगवान गनेज जी की पूजा में दुर्वा घास के बहुत मात्व है माना जाता है कि भगवान गनेज की पूजा बिना दुर्वा के अधुरी है और भगवान गनेज की अराध्ना में दुर्वा अर्पित करने से हर तरह का बिग्न बाधाएं समावत हो जाती है यहां तक कि इस महापुरान में चर्चा आती है कि जब कुवेर देव गनेज जी महराज को खाने के लिए निमंतरन देते हैं तो उनका पूरा भंडार ही गनेज जी खा जाते हैं या फिर इतना खाते हैं कि उनके पास जितने भी थे यहां तक कि उनके नगर में जितने लोगों के पास अनास्ताक सारे खाने लगते हैं वो दोड़कर भगवान सिफ के पास जाते हैं तब सिफ जी उन्हें एक दुर्वा घास देते हैं और कहते हैं इसे गनेज जी को दे देना उनकी भूख समाप्त हो जाएगी और कुवेर्दे महराज वही दुर्वा घास गनेज जी को सिर्फ एक दुर्वा ही उन्होंने कहा था लेकिन उन्होंने सोचा एक से क्या होगा इतने इतने खा रहे हैं तो चलो और दो चार ले ले लेते हैं और उन्होंने वो दुर्वा घास जब गनेज जी को दिया तो गनेज जी त्रिप्त हो गया तो गनेज जी को दुर्वा अर्पित करने का मतलब है आपने सब कुछ अर्पित कर दिया दुर्वा अर्पित करने से हर तरह की बिगन बाधाएं दूर हो जाती है गर में सुकसानती आती है और जो दुरवा गनेज जी को प्री है उसे बाल तुरीणम कहा जाता है वैसे तो बुद्वार के दिन दुरवा गनेज जी को आप जरूर अरपीत करें सास्त्र में कहा गया है कि दुरवा के कुछ महाप्रियोग होते हैं जिसको अगर आप अपना लें जीवन में तो आपके लाइफ की बहुत सारी समस्या यूही समाथ हो जाएगी तो चलिए जानते हैं दुरुआ के उन महा प्रियोगों के बारे में अब सवाल ये है कि आप ये दुरुआ अरपित कप करेंगे देखिए दुरुआ अरपित करने तो आप कभी भी कर सकते हैं लेकिन बुदवार के दिन या फिर गनेज चतूर्थी के दिन अरपित करें तो जल्दी आपको इसके फल अरपित मिलते हैं कड़ी मेहनत के बाद भी जब आपका कमाया हुआ धन हाथ में नाटी के बहुत खर्च बढ़ गये हैं बीमारियों पर खर्च हो जाते हैं तब आपको दुर्वा का ये उपाय चरूर करना चाहिए आप किसी भी दिन कर सकते हैं याद रखिए आर्थिक तंगी से बशने के लिए धन बचने के लिए बैंक वैलेंस बढ़ने के लिए धन संचे के लिए भगवान गनेज जी और मा पांच दुर्वा ले लें उसमें 11 गांट लगाएं और अर्पित कर दें ऐसा करने से पैसों की समस्या समाप्त हो जाती है और धन बचने रखता है अब सबाल ये भी है कि दुर्वा में 11 गांट लगाएंगे कैसे देखिए आप चाहें तो दुर्वा घास में ही लगा सकते हैं अगर आपको लगे कि ऐसा नहीं कर पा रहे तब आप पांच दुर्वा लेकर आप एक माला बना कर भी उनको सफेद धागा याद रखिए सफेद धागा में या लाल धागा में बना कर गनेज जी को पहना सकते हैं मानेता है लंबे समय से अगर कोई काम आपका पूरा न मांगिए अब यह नहीं कि आपने कुछ भी मांग लिया परधान मंतरी बन जाए मुखे मंतरी बन जाए ऐसा मांगिए जो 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 भगवान पूरा कर सके यकीन मानी वह जरूर पूरा हो जाता है क्या करेंगे दुर्वा घास को गाय के दूद में मिला कर उसको लेब बना ल दूद मिला कर उसको पीसा है न दुर्वा को इसका ही तिलक माथे पर लगाए आपकी मनोकामना जल्द पूरी हो जाती है यह कब करेंगे यह कभी भी कर सकते हैं आप सोंबार के दिन से सुरू कर सकते हैं कभी भी सुरू कर लें आपकी समस्त मनोकामना जल्द ही पूर्ण हो गया है अपने हाथों से दुर्वा ना मिले तो घास भी खिला सकते हैं लेकिन हरा चारा खिलाने से घर में सुक्सानती रहती है, लेकिन बुद्वार के दिन जब आप गनेज जी को दुर्वा अगर मिल जाता है तो 11 या 21 भी ले सकते हैं और गनेज जी को अरपीत करें, धन का आगमन होता रहता है दुर्वा हमेशा वैसे तो आप एक भी अर्पित कर सकते हैं लेकिन दो चार छे जोड़े में अर्पित करते हैं तो धन की मुस्किलें दूर होते हैं याद रखिए मननत पूरी करने के लिए एक भी अर्पित कर सकते हैं लेकिन धन के लिए जब आप जोड़े में अर्पित कर दें दुर्वा तो सारी समस्या समाप्त हो जाती है लेकिन दुर्वा की कुछ हमारे देश में सायद ही ऐसा कोई मांगली कारे होगा जिसमें हल्दी दुरवा क्या हो सकता ना पड़े यानि कि दुरवा और हल्दी हर हाल में चाहिए और जब आप बुद्वार के दिन गनेज जी को दुर्वा अर्पित करना शुरू कर देते हैं तो गनेज जी सिगर पुरसन हो जाते हैं सभी मनोकामनाय फूर्ण करते हैं लेकिन कुछ मतकारिक प्रयोग आज भी आगे भी हम आपको बताएंगे चले वीडियो के अंतक बने रहिएगा माना जाता है अगर आप नियमित रूप से गनेज जी को दुर्वा अर्पित करते हैं तो कुबेर के समान धन की प्राप्ती होती है या दखिए कुबेर के समान धन की प्राप्ती होती है अगर 11 दुर्वा हर बुद्वार के दिन किसी भी पास के गनेज जी के मंदिर में या सिप जी के मंदिर में गनेज जी तो होते ही है अरपित करना शुरू कर दें तो घर का वास्तु दो समाप्त हो जाता है और दुर्वा जब भी तोड़ें कोई अच्छे जगर से फैट क्यूमरिक एसीड फाइबर ग्लुकोसाइड हाइड्रो कारवन मेंगनेसियम तमाम जैसी बिटामिन ए बिटामिन सी जैसी चीजे होती है और अईरुवेदिक अगर हम माने तो अईरुवेद में लिखा है दुर्वा घास को सहस्तर बीर कहा गया है इसके कई गुना ल युदि के मैदान में अनला सुर ने भगवान गनेस पर आग के गोले से हमला किया भगवान गनेस ने अपना विश्व रूपन ग्रहन किया और उसे निगल लिया अनला सुर खाने के बाद भगवान गनेस का सरीर गर्म होने लगा पूरे सरीर में जलन होने लगा इसे सांथ करने के लिए चन्रमा उन पर खड़ा था भगवान विश्व ने उन्हें अपना कमल दिया भगवान सिव ने अतरिक्त गर्मी को छोड़ने के लिए उसकी कमर के चारो और अपना सांप बान दिया लेकिन कुछ भी काम नहीं किया जब ये सभी बिफल हो गए तब रिशियों के एक समुव ने दुर्वा घास के 11 पत्ते अरपित किये दुर्वा घास वह करने में सक्षन थी जो चंद्रमा विश्णू के पवित्र कमल और सिव के पवित्र कोबरा एक साथ हासिल करने में समर्थ नहीं था इसने भगवान गनेश के सरीर से राक्षस अनला सुरद्वारा अतिरिक्त गर्मी को नीचे लाया आगे लिखा है कि प्रकिर्ती में सीतल, स्वाद में मीठी, कसेली और पचने में हलकी होती है ये कफ पित समक जड़ी बूटी है ये दुर्वा घास महिलाओं के लिए खास उपयोगी है अलाकि इसके बारे में बाद में बताएंगे आज हम तांतरिक परियोग के बारे में बता रहे हैं आपको कुछ जोतिसी परियोग के बारे में बता रहे हैं चलिए आगे जानते हैं दो महा परियोग भगवान गनेश को उनके प्रिय दुर्वा चड़हाने से समस्त साधना सिग्र ही संपन्न होकर फलाई होती है बुद्वार या अमोस्या के बाद आने वाली सुक्लपक्ष की चतूर्थी थी जिसे हम बिनायक चतूर्थी कहते हैं इस दिन अपनी मनोकामना की पूर्थी के लिए भगवान गनेश के समक्ष दूर्वा एकईश दूर्वा की गांठ अर्पित करें और फिर मंतर बोले ध्यान रहे एकईश दूर्वा को इकठा करके एक ही गांठ बनाना है सब को आप इकठा करके किसी सफेध धागा या लाल धागा के सहरे बांध ले और गनेश जी के सिर पर ही हमेशा दुरुवा घास रहता है आप उनको माला भी चढ़ा सकते हैं लेकिन पैरों में नहीं अर्पित करना चाहिए तो दुरुवा अर्पित करने का मंत्र है श्री गनेशाय नमह दुरुवा कुरान समर पयामी इस मंत्र को बोलकर अगर आप दुर्वा अरपित करते हैं तो समस्त मनुकामनाए अपकी पूरी हो जाती है अगर आपका बंता कारे बार बार बिगड जाए तब एक छोटा सा काम करें बुद्वार के दिन भगवान गरनेश को दुर्वा अरपित करें दुर्वा को उनके मस्तफ पर चढ़ाएं याद रखें लगातार साथ बुद्वार के दिन ऐसा करने से बिगड़े काम बनने लगते हैं गनेज जी को जब आप दुर्वा जो अर्पित करेंगे ना जहां लोग चलते फिरते हैं वैसे जगह से मत लीजेगा साप सुत्री जगह से लें आप चाहें तो घर में एक मिट्टी का गमला लेकर आएं उसमें दुर्वा लगा सकते हैं दुर्वा में परती दिन पानी दें देखवाल करें तो भी आपके लिए अच्छा है माना जाता जिसके घर में दुर्वा रहता है उसके घर में गनेज जी साक्षात रहते हैं तो दुर्वा आप जरूर लगाईए अपने घर में किसी भी पौधे हैं आपके फूलों के उसमें भी लगा सकते हैं तुलसी का पौधा है तो आप उसके पास भी दुर्वा का पौधा लगा सकते हैं यह आपके लिए बहुत सूब रहेगा और अगर आपके घर में बाई जा में बांद कर संभाल कर रख लें तो हमेशा आगे ही बढ़ते जाते हैं पीछे नहीं आते हैं गनेज जी का जैसे की बिनायक पर सरदा और विस्वास आपको रखना चाहिए उनका बहुत सारा मंत्र है किसी भी मंद्र का जब करके उन्हें दुरवार पित कीजिएगा आपके अच्छा है फिलाल आपसे विजा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें कमेंट करें धन्यवाद